में हम डिस्कस करने वाले हैं motherson Sumi stock के बारे में। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में तीन चार परसेंट की गिरावट दिखी, चूंकि इस स्टॉक ने कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को ब्रेक किया है। हालांकि इस स्टॉक में इतने सारे पॉजिटिव न्यूज आते हुए दिख रहे हैं, श्योरली ये स्टॉक आपको विद इन थ्री मंथ के लिए अगर आप लेना चाहते हैं तो श्योरली दस से पंद्रह परसेंट तक का रिटर्न आपको इजीली मिल सकता है। यहां से जो मैक्सिमम डाउन ट्रेंड आएगा वो एक सौ बाईस, एक सौ पच्चीस तक के लेवल तक का आ सकता है और इस स्टॉक में एक सौ दस, एक सौ बारह के स्टॉप लॉस को लगा करके मीडियम टर्म के लिए श्योरली पोजीशन लिया जा सकता है। ये जो आज के ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में गिरावट दिखा है वो ओवरऑल पैनिक सेलिंग रहा है, क्योंकि मार्केट के अंदर हमने देखा कि निफ्टी में गिरावट दिखी, जहां ऑटो सेक्टर मजबूत लग रहा था वहीं लास्ट आवर में ऑटो सेक्टर में भी गिरावट दिखा है। इससे पहले एक एमएनसी कंपनी मरेली को हमने देखा कि इसने एक्वायर किया है, जो कि बिगेस्ट एक्विजिशन अब तक का रहा है। लगभग उनतीस एक्विजिशन आज तक के डेट में हो चुका है और सिक्स एक्विजिशन पाइपलाइन में चल रहा है। और ये मरेली का जो एक्विजिशन हुआ है वो इंड मई और जून के अर्ली तक में ये अनाउंस होते हुए दिख सकता है। और एक्विजिशन जो ये हुआ है ये वर्ल्ड्स का top ten auto component company है। पर्सनली मुझे नहीं लगता है कि इस स्टॉक को आपको इग्नोर करना चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक साथ में ही पीएलआई स्कीम का भी बेनिफिशरी होने वाला है और पीएलआई स्कीम के बेनिफिशरी के लिए ये स्टॉक को आपको पता ही होगा, जो आप अभी हमने देखा था कि ऑटो सेक्टर के अंदर चिप के शॉर्टेज को लेकर के जो न्यूज ट्रेंड हो रही थी, जिसके कारण टाटा मोटर जैसे स्टॉक में काफी गिरावट दिखी, उसमें भी एग्रेसिवली काम करते हुए दिख रहा है। अभी हमने चेन्नई में देखा कि एक बड़ा लैंड एक्वायर करते हुए दिखा है। तो श्योरली ये सब न्यूज को इग्नोर ना करें, इस स्टॉक में पोजीशन ले सकते हैं जहां रिस्क रिवार्ड बहुत फेवरेबल दिखता है। एक सौ दस बारह के नीचे का क्लोजिंग ही इस स्टॉक में थोड़ा बहुत डाउन ट्रेंड दिख सकता है। हालांकि एक सौ बाईस पच्चीस के लेवल से अगेन ये स्टॉक बाउंस बैक करते दिखेगा। पहला टारगेट एक सौ साठ प्लस और दूसरा टारगेट दो सौ बीस, दो सौ बीस तक का टारगेट विद इन सिक्स मंथ और एक सौ साठ प्लस का target within maximum two to three month के ड्यूरेशन में श्योरली इस स्टॉक में दिखने वाला है। तो अगर पोजीशन आपने पोर्टफोलियो में ले रखा है मीडियम टर्म के लिए तो बिल्कुल एग्जिट करने की गलती नहीं करें। अगेन निफ्टी भी बाउंस बैक करते हुए दिखने वाला है।